कि अगर कोई बच्चा हिंदी मीडियम में पढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि वो गरीब है। हिंदी हमें बाकियों से अलग कर देता है। हिंदी जो है वो राष्ट्रभाषा है या फिर राज्य भाषा है। जो हिंदी है एक्चुअल में उसका भी उद्गम जो है वो कहाँ से हुआ है, ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है, संस्कृत से हुआ है। हिंदी भाषा का मतलब ये नहीं है कि आपको बड़ी ही शुद्ध हिंदी भाषा में बात करनी है, बल्कि इन लोगों को ना सीखना चाहिए नीरज चोपड़ा से। नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS के इस यूट्यूब मंच पर। और आज के इस हिंदी दिवस के शुभ अवसर पर पूरे पीडब्ल्यू OnlyIAS परिवार की तरफ से आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, क्या आपको ये एक विडंबना लगती है कि आज का अभ्यर्थी भारतीय लोक सेवा आयोग की परीक्षा उत्तीर्ण करना नहीं, बल्कि वो aspirant union public service commission UPSC के एग्जाम को क्लियर करना चाहता है? क्या आपको इन दोनों में कोई भी अंतर समझ में आता है? आपको लगता है कि नहीं, इन दोनों में तो डिफरेंस है यार, ये कुछ और ही बोल रहा है, ये कुछ और ही बोल रहा है। आप अपने विचारों को नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से प्रकट कीजिएगा और थोड़ा बताइए कि आपके लिए हिंदी एक भाषा जो है वो आपके लिए मातृभाषा है या फिर मात्र एक भाषा है। मैं आपको अपना ओपिनियन बताता हूं। भाषा वो ही सही है जो कि आपको सहजता, सरलता से लोगों के सामने अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करने देता है। अगर आप डरे सहमे से, पता नहीं कुछ भी बोल के, आप चाहते हैं कि नहीं बस पता नहीं मैं जो सोच रहा हूं वो बोल भी पा रहा हूं कि नहीं, बट यहां पर चूंकि मुझे इंग्लिश बोलना था तो मुझे इंग्लिश बोलना है। आपने ये सारे एक्सपीरियंसेस वहां पर देखे होंगे जब क्रिकेट का मैच होता है और क्रिकेट मैच के बाद में जब इंटरव्यू के लिए मैन ऑफ द मैच या फिर मैन ऑफ द सीरीज के लिए जब लोगों को बुलाया जाता है, और कई सारे हमारे ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिनको इंग्लिश बोलना उतने अच्छे से नहीं आता है,
Part of the game you have to bowl at this end. So I'm enjoy this game.
Your English बहुत अच्छा. Congratulations.
लेकिन फिर भी वो प्रेशर में आके कुछ भी बोल के चले जाते हैं। वो प्रेशर है। बल्कि इन लोगों को ना सीखना चाहिए नीरज चोपड़ा से। अभी आपने देखा होगा कि कुछ साल पहले की वीडियो थी, मुझे याद आ रही है, लगभग पांच साल पहले की होगी मुझे लगता है, चार पांच साल पहले की। वो एक इंटरव्यू में थे तो उन्होंने वो जैसे ही बोलने जा रहे थे, उधर सामने से एक पत्रकार ने उनसे सवाल किया कि sir in in this field we would like to know about, उन्होंने वहीं पर रोक दिया कि भाई हिंदी आती है, हिंदी में पूछ लो यार।
That that's a level.
भाई हेलो, हिंदी आती है आपको?
हाँ जी, जी सर।
<laughs> हिंदी में पूछ लो यार।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बस एक छोटी सी इंफॉर्मेशन ये देना चाहता हूं कि हम लोग हिंदी दिवस मनाने आपके शहर में आ रहे हैं और हम मिलेंगे आपसे प्रयागराज में चौदह सितंबर को, हम मिलेंगे आपसे पटना में सोलह सितंबर को और हम मिलेंगे आपसे लखनऊ में अट्ठारह सितंबर को।
तो हमसे जुड़िए और खूब सारी बातें करेंगे हम वहां पर आपके यूपीएससी से रिलेटेड, और बहुत सारी गाइडेंस, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज हम डिस्कस करेंगे। तो आना मत भूलिएगा। इन सभी जगहों पर कहां पर हम ये सारी चीजें कर रहे हैं वो उसका लिंक सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो टेंशन मत लो, वहां से आपको सब चीजें मिल जाएंगी। बट आ जाना, है ना, मिलने जरूर आना। तो आखिरकार इस हिंदी दिवस की शुरुआत कैसे हुई और इस हिंदी दिवस पर आपको कितना गर्व है? देखो, कहीं ना कहीं हम यूं तो बोल ही सकते हैं यार कि हिंदी ही हमारी पहचान है। हिंदी हमें बाकियों से अलग कर देता है। आप कभी विदेश में चार पांच महीने रहने जा रहे हो और वहां पर आपको सब कोई इंग्लिश में बोलता बोलता दिख रहा है, लेकिन कभी भी आपको कोई हिंदी भाषी वहां से दूर दराज में फोन पर बात करता हुआ सुनाई दे गया तो आपके अंदर से वो भावना आती है कि यार इससे एक बार बात करते हैं, यार ये तो अपने देश का, अपने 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 यहाँ का है भाई ये तो। तो इस हिसाब से ना आप पहुंच जाते हो उसके पास और बातचीत करते हो। तो इस पूरे हिंदी दिवस की यही भावना है कि हम सभी के बीच में ये जो पहचान है ना वो बरकरार रहे। अगर हम यहां पर हिंदी दिवस के उद्भव की बात करें तो ये उन्नीस सौ उनचास में हमारे संविधान सभा ने हिंदी को राज्य भाषा के तौर पर अपनाया था और साथ ही साथ हमारे अनुच्छेद तीन में यह भी बात की गई कि हिंदी हमारी राज्य भाषा तो होगी ही, लेकिन इसके साथ साथ जो लिपि है वो देवनागरी होगी। अब यहां पर बहुत सारे लोग इस बात से बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि ना हिंदी जो है वो राष्ट्रभाषा है या फिर राज्य भाषा है। तो मैं ये बता देता हूं कि हमारे संविधान में कभी भी किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा नहीं बोला गया है। हिंदी को एक राज्य भाषा के तौर पर बनाया गया है। और साथ ही साथ आप सभी लोगों ने आठवीं अनुसूची के बारे में सुना होगा। अरे एट्थ शेड्यूल, एट्थ शेड्यूल में ऐसे बहुत सारे ऑफिशियल लैंग्वेज लिखे हुए हैं। टोटल कितने हैं? बाईस लैंग्वेज, बाईस भाषाएं लिखी हैं वहां पे। तो उसमें संस्कृत भी है, हिंदी भी है। संस्कृत से ये बात याद आती है कि जो हिंदी है एक्चुअल में उसका भी उद्गम जो है वो कहां से हुआ है, ओरिजिनेट कहां से हुआ है? संस्कृत से हुआ है। संस्कृत की शुरुआत हुई थी लगभग लगभग बारह सौ से सत्रह सौ ईसा पूर्व में अगर आप जाओगे तो वहां पर वैदिक काल में जो हमारे वेद लिखे गए थे उनमें हम बात कर सकते हैं कि वहां से एक वैदिक संस्कृत की शुरुआत हुई थी। लेकिन उसके बाद 500 ईसा पूर्व में पाणिनि, हमारे महान पाणिनि, उनको लगा कि यह भाषा जो है बड़ी उत्कृष्ट है, बहुत ही बहुत ही कठिन है बोलने में, तो उन्होंने उसको शास्त्रीय संस्कृत में बदल दिया। और वहां से आप लोगों ने पढ़ा भी होगा पाणिनि अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी का मतलब ही यही था कि वो पूरे संस्कृत के, ये पूरे संस्कृत के ग्रामर को समझाने की बात कर रहे थे, है ना, व्याकरण को समझाने की बात कर रहे थे। और यहां से लोगों का थोड़ा सा संस्कृत इजी हुआ होगा। जैसे कि हम लोग बात करते हैं ना, हम लोग जो अपने संस्कृत स्कूल टाइम में पढ़ते थे, अहम गच्छामि, या फिर आप लोगों ने अभी हाल फिलहाल में कोई ऐसे कहते हुए सुना होगा अहम ब्रह्मास्मि, बड़ा ही फेमस हुआ था। तो ये अहम ब्रह्मास्मि, अहम गच्छामि, मैं जाता हूं, सिंपल है। तो अहम गच्छामि बोलना, और जब आप अगर वैदिक संस्कृत को पढ़ोगे तो भाई साहब उसका एक वर्ड पूरा सेंटेंस होता है ना, उसमें पता नहीं कितनी मीनिंग छिपी हुई है। तो वो बड़ा ही कठिन था, इसीलिए महान पाणिनि ने इसको चेंज किया। लेकिन जो हम लोग आज बोलचाल की भाषा के तौर पर हिंदी या फिर लिखने के लिए देवनागरी लिपि में जो हिंदी भाषा का इस्तेमाल करते हैं वो बेसिकली बहुत ही नया है, मुश्किल से सौ डेढ़ सौ साल पुराना है बस। यहां पर आप सबको पता है कि हमारे साथ थे भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिनको कि हम लोग हिंदी भाषा के पितामह के रूप में देखते हैं। और यहां पर उन्होंने आजकल की जो एक खड़ी बोली बोलते हैं हम लोग, खड़ी बोली, इस खड़ी बोली की शुरुआत की। और धीरे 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 जैसे ही कई सारे जगहों से यहां पर लोग आके बसने लगे, जैसे कि उर्दू भाषा हो गई, अंग्रेजी भाषा हो गई, तो हमारी आज की भाषा जो है वो इन सभी का समागम है, इन सभी का मिक्सचर है। और इनफैक्ट जब हम लोग पढ़ते भी हैं तो भी हम लोग हिंदी, उर्दू, इंग्लिश इन तीनों भाषाओं को बड़ा ही साथ में मेल जोल करके ही बात करते हैं। ये भी बात आप देख सकते हो कि जब भी यूपीएससी के फील्ड में जब हम लोग इंटरव्यू मतलब कि साक्षात्कार के लिए जाते हैं, वैसे कई सारे अभ्यर्थी हैं जो कि मेंस की परीक्षा को अंग्रेजी में लिखते हैं, लेकिन जब भी साक्षात्कार की बात होती है ना तो वो उसको हिंदी में देना पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को ज़्यादा अच्छे तरीके से अभिव्यक्त कर सकते हैं हिंदी भाषा में। और सबसे बड़ी बात यह है कि हिंदी भाषा का मतलब यह नहीं है कि आपको बड़ी ही शुद्ध हिंदी भाषा में बात करनी है। आप उसमें अंग्रेजी भाषा का भी मिक्सचर कर सकते हैं, आप उसमें उर्दू भाषा का भी ला सकते हैं। वो एक प्रकार की हमारी आम बोलचाल की भाषा है। पूरा साक्षात्कार ही इसीलिए होता है ताकि वो आपके ओपिनियन को समझ सकें और आप अपनी ओपिनियन उनको समझा सकें। तो इसीलिए भाषा कैसी भी हो, अगर वो आपको पहचान देती है तो उसको थोड़ा तो अपने साथ रखना चाहिए और साथ ही साथ ये चलन आगे दिन पर दिन बढ़ते रहना चाहिए। हम लोगों ने ये भी देखा है कि जो अंग्रेजी भाषा है उसका उपयोग लोग ज़्यादातर इसलिए करते हैं, उनको लगता है कि यार ये तो ग्लोबल लैंग्वेज है, सबसे ज़्यादा लोग इंग्लिश ही बोलते हैं, जो कि सही भी है। लगभग लगभग 135 करोड़ लोग जो हैं वो अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इस तौर पर देखा जाए तो यार मैंडरीन भाषा जो है वो भी 120 करोड़ से ज़्यादा लोग बोलते हैं। तो क्या अब हमें मैंडरीन भाषा भी सीख लेनी चाहिए? नहीं। हिंदी भाषा भी कम लोग नहीं बोलते हैं, लगभग लगभग 75 से 80 करोड़ लोग हिंदी भाषा का उपयोग करते हैं। और आपको शायद ये जानकर ताजुब होगा, आप थोड़े आश्चर्यचकित होंगे कि जो हमारे यहाँ पर इंटरनेट यूजर्स है ना, उसमें ज्यादातर लोग हिंदी में सर्च करना पसंद करते हैं। मतलब मेजॉरिटी जो है वो हिंदी लैंग्वेज की है, इंग्लिश की नहीं है वहां पे। तो आज का जो भारत है ना वो अभी भी हिंदी भाषी ही है, जहां पर हिंदी भाषाओं को बोला जाता है। अब जाहिर सी बात है, अगर आप थोड़ा साउथ में जाते हो, है ना, दक्षिण भारत की तरफ अगर जाते हो तो वहां पर आपको दूसरी दूसरी भाषाएं मिलेंगी। आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाते हो, वहां पर आपको दूसरी दूसरी भाषाएं मिलेंगी।
लेकिन जो हिंदी बेल्ट है वहां पर भी इंग्लिश का चलन बहुत ज़्यादा चल गया है। माँ बाप अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना चाहते हैं। क्यों? वो ना एक रूढ़िबद्धता है, एक स्टीरियोटाइपिंग है जहां पर लोग ये बात फिक्स कर चुके हैं कि अगर कोई बच्चा हिंदी मीडियम में पढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि वो गरीब है, इसका मतलब है कि उसके पास कम नॉलेज है। लेकिन ऐसा है नहीं। हम सब ने देखा है कि हिंदी में बात करने वाले लोग कितनी ऊंचाइयों तक पहुंच चुके हैं। और इसीलिए हम लोग हमेशा इस बात को याद रखें कि जो भाषा आपको पहचान दिलाता है आप उसको कभी भी भूलें ना। यहाँ दिल्ली के मॉल में अगर मैं टहलता हूँ तो ऐसे बहुत सारे माता-पिता मिलते हैं मुझे जो अपने 2-3 साल के बच्चों को इंग्लिश में बात करके समझाते हैं, है ना। Please go, please go, don't go there बेटा, please sit down here, be quiet. मुझे लगता है कि इतने छोटे बच्चों को अगर आप बचपन से इंग्लिश में ढाल रहे हो तो चलो ठीक है, ग्लोबल लैंग्वेज है, उनको सिखाना चाहिए, अलग-अलग भाषाएं सिखाओ, अच्छी बात है, सही एज भी है उनको सिखाने की, लेकिन हिंदी भी सिखाओ। हिंदी ही उनकी पहचान है, वो भविष्य में इसी पहचान से जाने जाएंगे, तो उनकी पहचान उनसे हमें नहीं छीननी है, उनकी पहचान वैसे ही इंटैक्ट रहनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम यही समझना चाह रहे थे कि हिंदी दिवस को ही हिंदी के तौर पर ना बोला जाए, बल्कि हम सब लोग हिंदी को एक भाषा के रूप में, एक अपनत्व के साथ, अपनी पहचान के साथ, अपनी सम्मान के साथ इसको अपनाएं और जहां मौका लगे वहां हिंदी में बात करें और गर्व महसूस करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। एक बार फिर से पूरे पीडब्ल्यू OnlyIAS परिवार की तरफ से आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।